देखो आज के इस वीडियो में हम लोग tissue चैप्टर को पढ़ेंगे बहुत ही आसान भाषा में, बिल्कुल it is the most easiest chapter of class ninth. बहुत आसान है, कुछ इसमें घबराना नहीं है। Because reason क्या है, देखो tissue चैप्टर पहले तो हम लोग एक चीज़ ये देख लेते हैं क्या हमें क्या-क्या पढ़नी है, क्या सिलेबस है हमारी। एक तो हमें Plant tissue के बारे में पढ़नी है और एक हमें पढ़नी है animal tissue के बारे में। आपका ये क्वेश्चन हो सकता है कि सर Plant tissue और animal tissue को अलग-अलग क्यों पढ़ें। ठीक उसी के लिए, इसी चीज़ को समझने के लिए एनसीईआरटी आपको पहला पैराग्राफ में यही बताता है कि आपको Plant tissue और animal tissue डिफरेंट क्यों पढ़नी है। Because आपकी जो फंक्शन है और जो ट्री की जो फंक्शन है क्वाइट डिफरेंट है। कुछ मामले में सिमिलैरिटी है बट बहुत सारी डिफरेंसेस भी हैं। तो that's why जो एनिमल किंगडम की जो tissue है, जो हम लोगों की जो शरीर की जो बनावट है, जो ऑर्गेनल्स जिस तरह से डिज़ाइन है, वो काफ़ी कॉम्प्लेक्स है। प्लांट में इतना नहीं, प्लांट में सब कुछ सिंपल सिंपल सब कुछ हो जाता है। That's why you can see, ये देखो animal tissue में कितनी तरह से हम लोग क्लासीफाई करते हैं। एंड एज यूजुअल आप मेरे पे बिलीव करते हो कि वो टॉपिक बहुत आसान होगी। It is also the easiest chapter of class ninth. Whatever you have read, आपको कुछ नहीं पता है सेल के बारे में, tissue के बारे में, फिर भी ये चैप्टर आपको समझ में आएगी। इस वीडियो में आपको कंप्लीट पैकेज मिलेगा जिसमें कि हमने आपके लिए बहुत आसान करने के लिए इसमें कॉपी पे बनी हुई भी नोट्स है और सेम वे इसी तरीके से आपको अपने एग्ज़ाम के लिए भी, अ, अपने नोटबुक में तैयार करके लिख लेना है। जहाँ पे कि देखो एकदम बिल्कुल हमने एरो बना के सबके बारे में लिख दिया है। ये इस पॉइंट और पॉइंट वाइज है। बुक में आपको ये चीज़ जो है वो दिया रहता है सेंटेंस वाइज, तो याद करने में क्वाइट डिफ़िकल्ट होता है। तो ये बातें हो गई। अब हम इस चैप्टर को स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट करने से पहले कुछ मेरे बारे में, because इससे आपको एक विश्वास बनेगा आप सही जगह पढ़ रहे हो। आप इसे पॉज करके पढ़ लेना। तो हम अब चैप्टर को शुरू करते हैं। ओके, वेट वन सेकेंड। हाँ, तो देखो सबसे पहले हमारा चैप्टर स्टार्ट होता है यहाँ से tissue से। तो tissue समझने के लिए सबसे पहले ये tissue नाम का चीज़ आया कहाँ से, तो देखो tissue बनता कैसे है। पहले बात तो हम इसके लिए बहुत आसान से इसे समझ सकते हैं। जैसे मान लेते हैं कि हम लोग जैसे हैं, वी ऑल पीपल, हम लोगों का जन्म कैसे हुआ, कैसे हम लोग बने, यहाँ तक कैसे आए। तो देखो क्या हुआ होगा, एक जो है हमारी मदर सेल से एक एग सेल होता है, जो कि आपने रिप्रोडक्शन चैप्टर में पढ़ा होगा। ये मदर सेल में ओनली वन सेल है, बी, मी, बहुत ही छोटा, एक माइक्रोमीटर का भी हो सकता है, ये एग सेल है। ये एग सेल में एक आया हमारे पास, ये जो आएगा ये फादर से आएगा, मे, ए, फादर से आएगा स्पर्म सेल, ठीक है, फादर से आया स्पर्म सेल, और ये जो फ्रॉम मदर से आया ये जो है ये स्पर्म सेल है।
सॉरी ये ओवरी है, ओवम सेल है, एग सेल है। ये कहाँ से आता है? मदर से। ये जो है क्या, एग सेल है, और ये हो गया आपका स्पर्म हो गया। इस दोनों के मिलने से जो बनता है उसे हम लोग कहते हैं, ये हुआ जाइगोट। क्या फॉर्मेशन हो गया? ये हमारे पास बीच में सेंटर डेवलप होके ये बन गया हमारे पास जाइगोट। अब एक ये कंप्लीट सेल बन चुका है, जो सेल अब धीरे-धीरे क्या होगा, आफ्टर सम टाइम ये सेल मैच्योर होगा। मैच्योर कहने का मतलब क्या है, यह सेल बड़ा होगा। जब ये सेल जैसे जैसे बड़ा होते जाएगा ये सेल वैसे वैसे क्या करेगा, अपने आप को ये डिवाइड करते चलेगा। ये सेल डिवाइड होके दो नए सेल बनाएगा, फिर ये सेल डिवाइड करके दो ये बन में टू बनेगा और दो पार्ट में ये जाएगा। इस तरीके से ये प्रोसेस लंबी समय तक चलती रहेगी। हमारे मदर के पेट में ये प्रोसेस अप्रॉक्स नाइन मंथ में कंप्लीट होता है। नाइन मंथ में फ्रॉम यह इस पोजीशन से लेके, फ्रॉम जाइगोट फॉर्मेशन से लेके फ्रॉम बेबी के बर्थ तक, बर्थ के समय आपकी complete almost all organ develop हो जाती है। तो कैसे बना होगा ये tissue? डिफरेंट डिफरेंट हुआ। कुछ मान लीजिए जो सिमिलर टाइप के tissue होंगे, जैसे मान लीजिए ये काफ़ी सॉफ्ट टाइप का tissue हो गया, मतलब सॉरी सॉफ्ट टाइप का सेल हो गया, ये सेल आपस में कंबाइंड कर लिया और बोला कि भैया हम बनेंगे, क्या बनेंगे, मान लो ये बोला आई बनेंगे। कुछ tissue अपने आप में कंबाइंड करके कोई बोला होगा कि हम क्या बनेंगे, किडनी बनेंगे। किसी ने कहा होगा हम कंबाइंड होके लंग्स बनेंगे। इस तरीके से क्या हो रहा है, आपका कंप्लीट एक बॉडी का ऑर्गेनल्स तैयार हो रहा है। और ये ऑर्गेनल्स बाद में तैयार होके क्या बन जाता है, जब सारे ऑर्गेन फंक्शन करना स्टार्ट कर देते हैं साइमल्टेनियसली, एक साथ एक कोऑर्डिनेशन में फंक्शन करे, जब जिसको बुलाया जाए वो उस अपने अकॉर्डिंग काम करे, तो इस चीज़ को कहते हैं क्या कि आपका एक कंप्लीट बॉडी डेवलप हो गया। तो अब इस चीज़ को हम क्या कहें, जैसे ये सेल था, ये सेल था, बट ये जो ग्रुप ऑफ सेल आपस में मिलके बन रहा है, जो कि इसका एक स्पेशलाइज्ड काम है। आपका आँख सिर्फ देखने का काम करता है, कभी भी आँख खाने का काम नहीं करता है। आपका स-, जो किडनी है, किडनी ब्लड को प्यूरिफाई करने का काम करता है। सबको एक स्पेशल वर्क मिल गया, तो ये, और वो स्पेशल काम करने के लिए कुछ सेल आपस में एक साथ आ गए, सिमिलर टाइप के सेल सिमिलर टाइप के फंक्शन को परफॉर्म करने के लिए एक साथ आ गए। तो ये जो ग्रुप ऑफ सेल बना, कुछ सेल क्या बोला, हम भैया यूनाइट हो जाते हैं, हमको एक काम करना है, कोई देखने का, कोई सुनने का, कोई ब्लड प्योरीफाई का, कोई आपका कुछ, कुछ सेल हेयर बन गया।
तो ये जो ग्रुप ऑफ सेल है that is known as tissue. कुछ नहीं, बस इतना ही है। Tissue का मतलब कैसे याद रखना है? Group of cell to perform a specific function. आपके बुक में इसकी डेफिनेशन यहाँ पे दी हुई है। इस डेफिनेशन को बिल्कुल मंत्र के तरह याद रखनी है। क्या कहता है? अ ग्रुप ऑफ सेल। कैसा सेल? एक ग्रुप ऑफ सेल होगा जो कि सिमिलर इन structure होगा, मतलब देखने में सब एक तरह का structure में सिमिलर है, ये आपस में कंबाइंड होके क्या बना लिया, मान लेते हैं ये नोज बना लिया, नाक बनाया, कोई किडनी बना लिया, इस त-, तो और क्या करेगा वो, एंड वर्क टुगेदर, साथ में मिलके काम करेगा to achieve a particular function, तो उसे हम बोलेंगे tissue बोलेंगे। जैसे आपका आँख है, कभी भी आँख जो है, आँख का कुछ, कुछ सेल ऐसा नहीं बोलेगा हम आधा आँख देखने का काम करते हैं और एक आँख क्या करेगा, खाने का काम करेगा। कभी आप आईज से ऐसा काम करते हो, अपने आईज से खाने का काम, एक आई से नहीं। क्यों? क्योंकि वो जो करेगा सब मिल के एक साथ काम करेगा और सेम वही पार्टिकुलर टाइप का काम करेगा। ये तो बात थी tissue की। तो अब आपको समझ में आया होगा what is tissue. अब हम लोग tissue पढ़ने के बाद ये यहाँ से यहाँ तक वही चार सारी बातें लिखी हुई है जो बातें हम लोगों ने अभी तक डिस्कस किया कि कैसे कैसे और जो आगे आने वाली चीज़ें हैं उसमें ये बातें रिपीट हो जाएगी, कुछ भी पॉइंट नहीं स्किप होगा, you can believe me. देखो सबसे पहले जो अभी हमने बात किया था कि tissue जो हम एक पढ़ते हैं plant के लिए और एक पढ़ते हैं animal के लिए, क्यों पढ़ना अलग-अलग ज़रूरी है। देखो बुक में बहुत अच्छे से ये बताया है। देखो कुछ फंक्शन तो दोनों में animal और plant में सिमिलर होता है, बट कुछ फंक्शन डिफरेंट होता है। जैसे सबसे पहला कैटेगराइजेशन आप इस तरीके से यहाँ से कर सकते हो। देखो क्या होता है, क्या जो भी plant होता है वो स्टेशनरी और फिक्स्ड होता है। कभी भी कोई plant को आप चलते हुए नहीं देखेंगे कि आज आपके घर के पास जो plant था वो आपके पड़ोसी के घर में चला गया, बिल्कुल नहीं होता है। इसका मतलब क्या है, और आप सोचो जब कभी आप स्कूल जाते हो, मार्केट जाते हो, खेलने के लिए जाते हो, जब उधर से रिटर्न होते हो तो आप क्या बोलते हो, मम्मी मम्मी बहुत थक गया हूँ। थकने का रीज़न क्या था? Because आपने मूवमेंट किया। तो हमारी मैक्सिमम एनर्जी जो लॉस होती है वो मूवमेंट के कारण होती है। बट plant मूव नहीं करता है, इसका मतलब है plant की बहुत सारी एनर्जी सेव हो जाती है। Plant don't move, upright सीधा खड़ा रहता है, कुछ नहीं करता। तो that's why, और इस, इसको सीधे खड़ा रहने के लिए हो सकता है हवा चलेगा इसको गिरा दे तो, तो इस, इसका क-, मतलब है कि plant को स्ट्रांग रहना भी बहुत ज़रूरी है। तो स्ट्रांग रहने के लिए इसका जो मोस्ट ऑफ सेल है वो डेड सेल हो जाता है।
हम लोग अभी देखेंगे जो प्लांट का जो सेल बनता है, जो डेड सेल होता है, जब हम लोग अपने प्लांट सेल को दो पार्ट में कैटेगराइज करेंगे, जैसा कि आपको यहाँ पे बताएँगे, अभी जस्ट हम लोग स्टार्ट करेंगे कि हमारा जो प्लांट का जो सेल है, जैसे कि इसमें एक पार्ट है मेरिस्टेमेटिक, एक है परमानेंट सेल। परमानेंट सेल क्या करता है, सेल को स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है, मजबूती प्रोवाइड करता है। और ये सेल जब मर के एक लिग्निन नाम का, सारे प्लांट सेल डेड होके लिग्निन बनाता है, और ये लिग्निन बहुत हार्ड होता है। इसलिए जैसे आपके आसपास कोई सपोज that कोई पीपल का ट्री हो, कोई भी ट्री होगा तो वो काफ़ी स्ट्रांग होता है। तो इसको एनिमल सेल इसीलिए ये डेड सेल हो जाता है ताकि ज़्यादा स्ट्रांग हो, बस इतना ही बात है। फिर कहता है animal on the other hand move करता है, मूव करता है in search of food, mates, shelter, खाने के लिए, अपने पार्टनर को ढूँढने के लिए और रहने के लिए वो शेल्टर ढूंढता है। They, therefore they consume more energy as compare to plants, that's why therefore तो इंसान का मोस्ट ऑफ और मैक्सिमम tissue क्या है, लिविंग है, और जो प्लांट है उसका मैक्सिमम tissue वो क्या है, डेड है। To provide physical strength provide करने के लिए प्लांट की चीज़ डेड है, और इन जो ह्यूमन की है वो लिविंग सेल है, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो first point of categorization plant और एनिमल का ये हो गया। सेकेंड पॉइंट एग्जाम, और एक चीज़ ध्यान में रखनी है, ये चीज़ क्वेश्चन एग्जाम में पूछती है। देखो, another difference between animal and plant is pattern of growth. जैसे हम लोग हैं, आप क्या देखते हो जब आप बच आप जब बचपन में आपकी क्या थी, जितना हाथ था, दोनों हाथ की साइज, पैर की साइज, ये दोनों जिस एज से अब जो यदि आप बचपन में ऐसे थे और आज जो आपकी ये चीज़ है और ये बचपन में जो जो चीज़ थी, ऐसा नहीं है ना कि आपका नाक छोटा ही रह गया बचपन के कंपैरिजन में और नाक बढ़ा ही नहीं, आँख बढ़ गया, मुंह बढ़ गया। क्या हो रहा है? Every each and every part of your body grow simultaneously. हर चीज़, आपकी बाल ग्रो कर रही है, आपके नाक, आईब्रो, कान, आँख, मुंह, हाथ, पैर, सब कुछ इक्वली और जो है क्या एक रेशियो में बड़ा बढ़ रहा है। हर चीज़ रेशियो में डेली डे बाय डे थोड़ी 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 इंक्रीज हो रही है। बट प्लांट के साथ ऐसा नहीं है। प्लांट इतना मजबूर है कि इसके लिए बस तीन ही जगह से ये ग्रोथ हो सकता है। अभी हम लोग देखेंगे प्लांट का, आपने क्या देखा होगा, एक तो प्लांट ऊपर बढ़ता है, मतलब ये प्लांट की हाइट बढ़ती है, जिसको कि हम लोग अभी पढ़ेंगे apical meristem में, बहुत आसान है, टेंशन नहीं लेना। ये एपिकल एक इंटरकैलरी होती है जो इसका नोड्स बढ़ता है जहाँ से ब्रांचिंग निकलती है, और एक इसकी मोटाई बढ़ने के लिए लेटरल, बस तीन ही जगह से प्लांट में ग्रोथ होता है।
ये चीज़ यहाँ लिखा हुआ है, the growth in plants limited to certain region, कुछ ही जगह पे होती है। There are some tissue in plant that divides throughout their life, जो कि अपनी उसकी पूरी लाइफ डिवाइड होती है और प्रेजेंट इन सर्टेन रीजन, बस कुछ ही रीजन में वो अवेलेबल रहेगी। वो रीजन आपको जो अभी मैंने बताया तीन ही प्लेस पे वो रहेगी। अब कहता है क्या, <clears throat> बहुत ध्यान से समझनी है अभी इस चीज़ को, नहीं भी समझिएगा तो अभी हम इसी को डिस्कस करना है बिकॉज पूरी चैप्टर इसी पे डिवाइड है, ये वाले पॉइंट पे। कहता क्या है, बेस्ड ऑन डिवाइडिंग कैपेसिटी, मतलब कि ग्रोथ कैपेसिटी, सेल अपने आप को डिवाइड करता है। कैसे? आपका एक जायगोट से ये डिवाइड करते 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 आपका नाक का नाक मुँह सब बन गया। सिमिलरली ये जो डिवाइडिंग कैपेसिटी है इसके बेसिस पे हम लोग Plant tissue को क्लासीफाई करते हैं मेरिस्टेमेटिक और PERMANENT TISSUE में। और भी शानदार तरीके से इस दोनों चीज़ को भी हम समझेंगे, नेक्स्ट स्लाइड में समझेंगे, देख लेते हैं, थोड़ा सा वेट करते हैं। तो अब क्या कहता है, इस तरह का क्लासिफिकेशन जो है ग्रोथ का हमारे इंसान में नहीं होता है। हम लोग यूनिफॉर्म एक प्रोपोर्शन वे में हमारा सब कुछ ग्रो करता है इंसान का, तो जिसके कारण से हम लोग दोनों को अलग पढ़ते हैं। कहता है स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन। अब एक चीज़ जो लास्ट पॉइंट ओनली है कि जो एनिमल सेल होता है, मतलब जो हम लोग इंसान हैं, कहता है कि हमारा जो ऑर्गेन है ना वो मोर स्पेशलाइज्ड है, मतलब सुपर स्पेशलिस्ट के तरह हर कुछ काम करेगा। नाक है, नाक स्मेल करने का काम एकदम सुपर स्पेशलिटी के साथ करेगा, आँख देखने का काम, कान सुनने का काम, इस तरीके से सारे ऑर्गेन जो है ना हमारा मोर स्पेशलाइज्ड है और लोकलाइज्ड इन कॉम्प्लेक्स एनिमल। और हम लोगों की जो बॉडी है ना उसको बाद में हम लोग पढ़ेंगे कि ये कॉम्प्लेक्स है, complex in the sense of functioning है। तो ये चीज़ यहाँ से एक पॉइंट हमने क्लियर किया। सबसे पहले हमने समझा व्हाट इज tissue. तो tissue क्या था? ग्रुप ऑफ सेल जो कि एक साथ काम करेगा एक पार्टिकुलर फंक्शन को अचीव करने के लिए। सेकेंड चीज़ क्या कि प्लांट और animal tissue को हम लोग अलग क्यों पढ़ते हैं? तो रीज़न ये था कि कुछ चीज़ें प्लांट में ऐसी होती है जो चीज़ें इंसान में नहीं होती, जैसे कि मूवमेंट को लेके हमने देखा प्लांट मूव नहीं करता है, देयरफॉर इसका ये क्या है, इसको लेस एनर्जी चाहिए, इसका जो है सेल क्या होता है वो डेड होता है, ये चीज़ हमने पढ़ा। और क्या इसका जो ग्रोथ होगा प्लांट का वो लिमिटेड जगह से होगा, लिमिटेड प्लेस पे होगा। बट जो ह्यूमन बॉडी है, जो एनिमल किंगडम है, ह्यूमन बोले या एनिमल में गाय भैंस गधा कुत्ता सब आ जाता है, एनिमल में बोले तो इस दोनों में क्या है कि जो ग्रोथ, इसका मोस्ट ऑफ सेल क्या है वो लिविंग है, और ग्रोथ जो होगा वो not limited to particular area, all over the part, सब जगह से यूनिफॉर्मली ग्रोथ हमारा होगा, हर पार्ट्स ऑफ बॉडी का ग्रोथ होगा। एक टॉपिक खत्म करने के बाद अब जो हमें पढ़नी है Plant tissue को। देखो हम जो अभी बता रहे थे, बोल रहे थे अभी क्या कि Plant tissue को दो कैटेगरी में रखते हैं, MERISTEMATIC TISSUE and PERMANENT TISSUE। किस बेसिस पे? देखो एक चीज़ तो पहले बिल्कुल क्लियर रखनी है, पता क्या कि जो भी MERISTEMATIC TISSUE है आगे चल के ये बन जाएगी PERMANENT TISSUE, यही वाली सेल परमानेंट बन जाएगी। कैसे? दो एग्जाम्पल से इस चीज़ को हम समझाते हैं, MERISTEMATIC TISSUE और PERMANENT TISSUE को, ठीक है। दो एग्जाम्पल देखो इसे, आप सपोज करो एक ये छोटा बच्चा है, इस बच्चे की एज हम मान लेते हैं क्या, इस बच्चे की एज फाइव, फाइव ईयर है। एक बच्चे मतलब एक इधर पर्सन है जिसकी की एज क्या है, ये एज जो है इसकी एज हो चुकी है फोर्टी ईयर या थर्टी टू फोर्टी ईयर के बीच में ही, ये थर्टी से फोर्टी ईयर के बीच में ये पर्सन है। आप ये बताओ, ये बच्चा जब पाँच से सिक्स ईयर का होगा, फाइव से सिक्स ईयर का, सिक्स से सेवन ईयर, सेवन से टेन, फिफ्टीन, ट्वेंटी, तो इसकी क्या-क्या ग्रोथ होगी? आप बोलोगे इसकी क्या हो जाएगी, हाइट बढ़ जाएगी, ठीक है, हाइट बढ़ेगी, सब कुछ, अ, बॉडी का ग्रोथ यूनिफॉर्म होगा, हाथ पैर सब कुछ बढ़ेगा। बट ये बताओ, अक्सर आपने सुना होगा जब कोई बच्चा थोड़ा बड़ा हो जाता है, मतलब थर्टी टू फोर्टी एज में आ जाता है, पीपल उसको क्या कहते हैं, अरे अब इसका हाइट क्या बढ़ेगा, अब तो इसका एज क्या हो गया, ये हो गया। मतलब एट पार्टिकुलर जगह पे पहुँचने के बाद क्या होता है, उसका ग्रोथ स्टॉप हो जाता है। सेम सोचो कि ये प्लांट था मेरा, प्लांट बना होगा छोटे छोटे, ये प्लांट है सपोज करते हैं, छोटे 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 इस तरीके के सेल से प्लांट बना होगा, ऐसे ऐसे सेल से प्लांट बना होगा। ये सेल हर दिन क्या करता होगा अपने आप को इस तरीके से, इसने डिवाइड करा दो सेल और बना लिया, इसने डिवाइड करा दो सेल और बना लिया, इसने डिवाइड किया दो सेल और बना लिया, इस तरह से करके डिवाइड होते होते, बट एक पार्टिकुलर समय तो आएगा ना, बोलेगा कि अब मेरी ग्रोथ स्टॉप हो गई, अब हम कुछ नहीं करेंगे। जिस प्लेस पे, जिस जगह पे प्लांट की ग्रोथ स्टॉप हो जाए वो मेरिस्टेमेटिक से परमानेंट बन जाएगा। बोलेगा भैया अब हम परमानेंटली सेटल्ड हो गए, मेरे जीवन अब सब ठीक है, इतना ही चलेगा। जो तुम कॉम्प्लेक्स बोल रहे थे, कॉम्प्लेक्स वाली चीज़, मतलब अब MERISTEMATIC TISSUE जो था मेरा, मेरिस्टेमेटिक मतलब जब भी आए नाम से बस इतना याद रखना है, मेरिस्टेमेटिक यदि है तो वो अपने आप को सेल डिवाइड करके नया नया सेल बनाते रहेगा, ग्रोथ होगा। मेरिस्टेमेटिक मतलब सिंपली इतना ग्रोथ उसमें होगा। परमानेंट बोलेगा क्या, अब हमको कुछ नहीं करना है जीवन में, आई अचीव्ड साल्वेशन, मुझे मोक्ष की प्राप्ति हो गई है, अब हम आराम से बैठेंगे।
और ऑब्वियस सी बात है, जो बैठ गया तो धीरे धीरे क्या हो जाएगा, ये वाली सेल डेड हो जाएगी। जो एक आपको जो सबसे बिगेस्ट क्लासिफिकेशन MERISTEMATIC और परमानेंट की होती है, after some time most of its cell क्या हो जाता है, वो डेड हो जाता है। और परम-, जो MERISTEMATIC TISSUE- है ये लाइफ सेल रहता है, ये जिंदा है, ये हमेशा इसमें क्या होगा, ग्रोथ होते रहेगा। ग्रोथ कैसे होता है, कोई भी सेल ग्रोथ अपने आप को बाय सेल डिवीजन से करता है। क्या आपको पता है आपका जो फेस है, जो चेहरा है, वो इवन ओनली वन आवर में करीब फाइव लाख सेल क्या होता है, ऑटोमेटिक सेड हो जाता है। आपके चेहरे से एक लाख पाँच लाख सेल क्या होता है, ऑटोमेटिक हर घंटे पर आवर ये झड़ के नीचे गिर जाता है, आपको पता भी नहीं चलता है। इसलिए पता नहीं चलता है because हमारे बॉडी में एक तो करोड़ millions of millions of million cell है, और वो सेल एवरी टाइम अपने आप को डिवाइड करके डिवाइड करके न्यू सेल जनरेट करता है। तो हमारे पास क्या आया क्लासिफिकेशन कि हमने अपने प्लांट सेल को दो कैटेगरी में डिफाइन, अ, डिवाइड किया, एक तो MERISTEMATIC में पढ़ा और एक परमानेंट में पढ़ा। Plant tissue, meristematic, permanent. MERISTEMATIC tissue वो है जो ऑलवेज ग्रोथ करेगा, PERMANENT TISSUE- है जो ऑलवेज ग्रोथ नहीं करेगा। You don't have to panic, everything जो है ये चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है। अभी हम लोग इसके बाद जब पढ़ेंगे तो ये सब कुछ यहाँ पे मैंने डिस्कस किया है, ये यहाँ पे लिखा हुआ है। हम उस पर पहले एक बार ओवरव्यू देख लेते हैं क्या है। देखो तो ये जो MERISTEMATIC TISSUE- है, तो आपको हमने बताया अभी क्या कि ये ग्रोथ होगा, ये मरा हुआ चीज़ है। तो ग्रोथ और तो ग्रोथ करने के लिए क्या-क्या चाहिए, तो ये क्लासिफिकेशन एग्जाम में, में पूछता है कि difference between MERISTEMATIC TISSUE- and PERMANENT TISSUE-। इसको अभी हम लोग देखते हैं। देखो यहाँ से MERISTEMATIC TISSUE- आपको पता है कि ये चूँकि एक्चुअली ग्रोथ के लिए ज़रूरी है, क्या चाहिए इससे, ये ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल है। इसको, इस कॉलम को आपको अपने कॉपी में बना लेनी है और एग्जाम में पता। देखो तो सेल्स ऑफ MERISTEMATIC TISSUE- क्या होगा, वेरी एक्टिव। आप जब तक एक्टिव नहीं रहेंगे तो आपका ग्रोथ नहीं होगा। सेम एज प्लांट में इस, इस सेल जो MERISTEMATIC सेल होगा वो एक्टिव रहेगा, बट इसका बोलेगा क्या, ये डॉर्मेंट रहेगा, आराम से सोया हुआ रहेगा, इसको कुछ नहीं करना है जीवन में, ठीक। देखो ये इसमें जो होता है MERISTEMATIC TISSUE- में, MERISTEMATIC TISSUE- में डेंस साइटोप्लाज्म होता है। एक वर्ड पहले तो यहाँ पे आया साइटोप्लाज्म, मतलब क्या होता है, कोई भी सेल में जो लिक्विड पार्ट होता है जिसमें कि जेली टाइप से जो पार्टिकल रहता है उसे साइटोप्लाज्म कहते हैं। अब आप खुद सोचिए MERISTEMATIC TISSUE- को क्या करना है, डिवाइड करके नया सेल बनाना है। नया सेल बनाना है यदि, तो उसके लिए इसको ढेर सारा इंग्रेडिएंट चाहिए होगा, साइटोप्लाज्म चाहिए होगा, तब तो नया सेल बनाएगा वो। तो इसलिए इसके पास बहुत सारा साइटोप्लाज्म है, इसके पास बहुत कम साइटोप्लाज्म है।
इसकी सेल क्या होगी? सेल डिवाइड होगी। एक पॉइंट आपको इसमें ऐड कर लेना है, यहाँ से सेल क्या होगा, इसकी सेल डिवाइड होगा, इसका सेल डिवाइड नहीं होगा, PERMANENT TISSUE- का सेल डिवाइड नहीं होगा। इसकी जो सेल वॉल है, मतलब ये जो ह-, देखो एनिमल सेल जितने भी होते हैं उसमें सेल वॉल नहीं होता है, और जो प्लांट सेल होते हैं उसमें सेल वॉल होता है। सेल वॉल जो कि उसको एक स्ट्रांगनेस प्रोवाइड करता है। जैसे कि आपका आसपास कोई पेड़ देख रहे हैं, पेड़ में देखिएगा काफ़ी एक हार्ड लेयर बन जाता है, वो क्या चीज़ है, जो अपर लेयर है वो सेल वॉल है। तो सेल वॉल, इसका जो सेल वॉल होगा MERISTEMATIC का वो थिन होगा और इसका थिक होगा। क्या आप इसका अंतर समझ पा रहे हैं? ऑब्वियस बात। देखो अभी मान लो इस सेल को तो ग्रोथ करके नया नया अभी जो है क्या ट्री को ग्रोथ करवा के बनाना है, तो जब नया सेल बनाना है तो अपने आप को पतला रखेगा बाहर का बाउंड्री वाल, तब तो ये ब्रेक करेगा इसको। बट लेकिन जब ये ट्री परमानेंट हो जाएगा, जब ये अपने आप को एक ट्री में डेवलप कर लेगा, तो इसको क्या चाहिए, स्ट्रॉन्ग चाहिए। तो अपना सेल वाल को ये क्या करेगा, धीरे धीरे मोटा कर लेगा, थिक कर लेगा। इसीलिए PERMANENT TISSUE- का जो सेल वाल है वो थिक होता है और MERISTEMATIC का पर जो सेल है वो थिन होता है। फिर से इसको नया सेल जनरेट करना है तो इसके पास ढेर सारा न्यूक्लियाई होगा। न्यूक्लियस से बनता है न्यूक्लियाई। जब एक न्यूक्लियस की बात करें तो उसे बोलते हैं न्यूक्लियस, सिंगुलर वर्ड, और जब इसका प्लूरल करते हैं तो ये न्यूक्लियाई हो जाता है। जैसे रेडियस का, जैसे रेडियस है इसका न्यू क्या हो जाता है, रेडियाई हो जाता है। क्या हो जाता है, रेडियाई हो जाता है इसका प्लूरल। तो प्रोमी इसके पास ढेर सारी न्यूक्लियस भी है, तब जाके ढेर सारा सेल बनेगा, ग्रोथ होगा। और देखो एक चीज़ और, जो, जो आप एनिमल सेल यदि प्लांट सेल पढ़े होंगे तो प्लांट सेल में एक बहुत मेजर पोर्शन जो होता है ना वो वैक्यूल्स होता है। तो इसके अंदर वैक्यूल्स नहीं होगा, इसके अंदर वैक्यूल्स होगा। क्यों? अब यदि आपको सेल चैप्टर याद होगा, वैक्यूल्स का क्या फंक्शन है, देखो वैक्यूल्स क्या फंक्शन करता है, तो प्लांट मेनली इस वैक्यूल्स को स्टोर हाउस के तरह यूज करता है। आपके घर में एक स्टोर हाउस होगा जहाँ पे कि आप महीने भर का राशन लाके चीनी रख देते हो, चावल रख देते हो, आटा रख देते हो। देखो प्लांट के साथ ये मजबूरी है एक्चुअली। यदि ये आपके पास ये प्लांट है तो आप सोचो इस प्लांट को कब तक वाटर मिलेगा। ओनली फॉर, अ, यदि कोई रैंडम प्लांट रोड साइड में है तो ओनली टू थ्री मंथ के लिए इंडिया में रेन होता है, सपोज करो। ये दो तीन मंथ के रेन वाटर से इसको क्या करना है, अपने पास वाटर स्टोर करके रखना है और पूरी की पूरी वन ईयर काम चलानी है। मतलब ट्वेल्व मंथ वन ईयर इसे काम चलानी है, ट्वेल्व मंथ, उसमें दो तीन मंथ ही रेन मिल रहा है। तो ये क्या करेगा, इसका जितना सेल है जो बना हुआ सेल होगा सब अपने स्टोर हाउस में क्या करेगा, यहाँ पे <clears throat> वाटर रख लिया।
आप यदि थोड़ी सी भी एग्रीकल्चरल प्रैक्टिस की आपके पास नॉलेज होगी तो आपके गांव के किसान क्या करते हैं, जो गांव में जो ये फील्ड होता है, ये फील्ड में जितने सारे मान लीजिए प्लांट लगा हुआ है, इस प्लांट में फार्मर्स जो है only, only one to two times ही इसके पूरे जीवन साइकिल में, क्रॉप का जो एक साइकिल मान लेते हैं यदि सिक्स मंथ है, इस सिक्स मंथ में ओनली इसे वन से टू टाइम्स ही क्या मिलता है, न्यूट्रिएंट्स मिलता है। न्यूट्रिएंट्स में हम लोग यूरिया, पोटास, ये सब जो फर्टिलाइज़र डालते हैं। अब आप सोचो, आपको कोई बोलेगा कि ठीक है, तुमको पूरी लाइफ में, मतलब जो दो तीन सौ साल की आपकी जो ज़िंदगी होगी, उस पूरी ज़िंदगी में तुमको बस दो बार खाना मिलेगा। तो सोचिए, जब यदि दो बार ही खाना मिलता है, हमारा बॉडी किस तरह से डेवलप कर लेता है अपने आप को, एक बहुत बड़ा सा बक्सा बना लेता पेट में, उसमें सारे चीज़ को स्टोर करके रख लेता वो, और धीरे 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 क्या करता इंसान, अपने पेट से जो है यहाँ से एक एक चीज़ निकालता और बॉडी इसको यूज़ करता। बट हमारा बॉडी इस तरह से इवॉल्व नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि हमारे पास अवेलेबिलिटी थी। जब हमें कहीं कोई चीज़ नहीं मिलता तो हमारे पास मूवमेंट की जो जादुई वाली पावर थी, हम एक जगह से दूसरे जगह चले जाते और वहाँ पे हम जो है क्या करते, खाना खा लेते। तो देखिए, साइंस या बायोलॉजी या मैथमेटिक्स, कुछ भी चीज़ पढ़ने का एक ही चीज़ क्या है, इवोल्यूशन। जो भी चीज़ आज आप देखते हैं साइंस में, वो चीज़ इवोल्यूशन से आया है। क्या चीज़ से? इवोल्यूशन से। तो हर चीज़ अपने आप को इवॉल्व किया है, जिसकी जैसी जब ज़रूरत पड़ी वो उस तरीके से बदल गया। और जो चीज़ इवॉल्व अपने आप को नहीं कर पाया, अपने आप को उस क्लाइमेट के अकॉर्डिंग नहीं ढाल पाया, वो क्या होता है, वो जो है क्या, वो मर जाता है। जैसे एज फॉर एग्जांपल, ये कोई सपोज करो ये ट्री है, और ये ट्री कहाँ पे है, ये ट्री मान लो इंडिया में है। अब ये ट्री के साथ मजबूरी क्या है, यदि ये ट्री अभी का जो मंथ चल रहा है, मीन्स जनवरी फरवरी में, इस मंथ को पतझड़ का मौसम भी कहते हैं। सारे क्या करेंगे, ये जो ट्री है अपने लीव्स को सेड करके गिरा देंगे, ठीक है। ये ट्री क्या करेगा, अपने ट्री सीड को, जितने लीव्स को उसको गिरा देगा और इस तरीके का ट्री लगेगा। क्यों ऐसा किया? मजबूरी है, because अभी इसके पास पानी नहीं है। Because सोचो जून जुलाई में जो पानी हुआ था वो वाटर अब ख़त्म हो चुका है। और सबसे ज़्यादा जो पानी का जो इवापोरेशन होता है इसके पत्ते से होता है। पतला कपड़ा जल्दी पानी ऊपर इस पर एवापोरेट करेगा, तो इसके पत्ते से ज़्यादा पानी ऊपर इससे एवापोरेट करता है, जिसको ट्रांसपीरेशन कहते हैं। तो प्लांट क्या करता है, अपने सेड को, अपने लीव्स को गिरा देता है।
तो इसका मतलब है कि इसने इवोल्यूशन किया तो कुछ ही मंथ में क्या होगा, अब इसके पास नए नए पत्ते आ जाएंगे, फिर जब पानी बरसेगी तो फिर से ये सदाबहार जिसको एवरग्रीन ट्री बन जाएगा ये। तो रीज़न था ये। तो that's why अभी MERISTEMATIC TISSUE- को अभी इसको ये नहीं सोचना है मुझे स्टोर करके रखना है, बहुत लंबी ज़िंदगी है हमारी, अभी ये बच्चा है, इसको तो अभी बस ये इतना करना है कि बस हमें एकदम पूरा ग्रोथ करनी है, खूब खाना है, खूब ग्रोथ करना है। That's why MERISTEMATIC TISSUE- में वैक्यूल्स ही नहीं है, because vacuole का काम है स्टोर करके रखने के लिए, फ्यूचर के लिए। फ्यूचर के लिए कभी आपने देखा है कि आपने, जैसे आपको पापा सौ रुपये दिए, अभी आप क्लास नाइन्थ में हो या एट क्लास में हो, सेवन्थ क्लास में हो, आपको अपने, आपके फादर ने हंड्रेड रुपीज़ दिया, आप कभी ऐसा करते हो कि चलो इसमें से जो है ना फिफ्टी रुपीज़ रख लेता हूँ खाने के लिए और फिफ्टी रुपीज़ रख लेता हूँ ओल्ड एज के लिए, अपने बुढ़ापे के लिए? कभी आपने सोचा है? नहीं। क्यों? अभी आपको उससे मतलब ही नहीं, बस आपको अभी ग्रोथ करनी है। The same way MERISTEMATIC TISSUE- को अभी ग्रोथ करनी है तो इसके पास ये कोई वैक्यूल्स नहीं रखा है, इसके पास वैक्यूल्स है because अब ये PERMANENT TISSUE- हो गया, अब इसको पूरी ज़िंदगी चलनी है। और यहाँ पे तो ये दो मेजर क्लासिफिकेशन हमने देखा कि जो एग्जाम में इससे पूछती है कि differentiate between MERISTEMATIC TISSUE- and PERMANENT TISSUE-। अब देखो, अब पढ़ते हैं कि क्या होता है MERISTEMATIC TISSUE- में, कितने इसके क्लासिफिकेशन है। बहुत आसान है, वेरी इजी इजी इजी। इसमें तीन होते हैं, एपिकल, इंटरकैलरी, लेटरल। आपने सुना होगा इसका नाम ही है एपिकल। एपिकल मतलब क्या होता है? टॉप। आपने सुना है ना कि एपेक्स बॉडी ऑफ इंडिया कौन है? सुप्रीम कोर्ट, सबसे बड़ा कोर्ट एपेक्स। एपेक्स मतलब सबसे ऊंचा वाला। तो जो सबसे तो अब प्लांट को ग्रोथ यदि उसकी हाइट बढ़नी है ऊपर में या नीचे रूट को परपेंडिकुलर ऊपर बढ़नी है, इसका मतलब है यहाँ पे कौन सा जो tissue होगा? Apical MERISTEMATIC TISSUE-। अब यदि बीच का इंटरनोड जहां से कि इस जगह से ब्रांचिंग ऐसे निकलती है नोड से, अब बीच का पार्ट है तो बीच वाले चीज़ को हमेशा इंटर ही बोलते हैं। जैसे आप नाइन्थ के बाद क्लास टेंथ में जाइएगा, टेंथ के बाद जो है कि ये होता है एक ट्वेल्थ होता है, ट्वेल्थ के बाद होता है बीएससी होता है या बीए होता है। तो ये बीच वाले जो पार्ट है ट्वेल्थ को, ये क्या कहता है, इसको इंटर भी नाम आपने सुना होगा। मतलब किस क्लास में पढ़ता है? इंटर में पढ़ते हैं। इंटर मतलब बीच वाला, तो बीच वाला चीज़ को इंटर कैलरी बोलते हैं। और लेटरल मतलब क्या जानते हैं? साइड वाला। तो जो स-, ये जो मोटाई बढ़ने के लिए जो साइड में जो जितनी भी अचीव ये रहती है, जिस जो कि इसकी मोटाई बढ़ाती है, इसे कहते हैं Lateral MERISTEMATIC TISSUE-। याद हुआ? Plant tissue meristematic permanent, meristematic जिंदा सेल, परमानेंट डेड हुआ।
MERISTEMATIC को हमने दो पार्ट में बांटा, तीन पार्ट में, एपिकल टॉप में, इंटरकैलरी जो इसके ब्रांचिंग में हेल्प करेगा, जो बीच में ये जो अपने डार्क सेट रहता है, और एक लेटरल जो इसकी मोटाई बढ़ाएगा। अब इस तीनों का फंक्शन एक लाइन में आप इसको अपने उसी कॉपी में जहाँ पे ये नोट्स बनाया है वहाँ पे ऐसे लिख लेनी है। एपिकल बनानी है, इंटरकैलरी, लेटरल लिखनी है। एपिकल एट टॉप पे होता है, एट ग्रोइंग टिप जहाँ से ये ग्रो करेगा उसके टिप पे ऑफ स्टेम एंड रूट्स, ये लिख लेनी है। बस हो गया, इतना ही इसमें याद रखनी है, दो पॉइंट है। Intercalary located near the nodes, nodes के पास ये लोकेटेड होता है। और लेटरल का क्या काम है, तो लेटरल जो है ये गर्थ, ये मोटाई बढ़ाने के लिए काम आता है। बस इतना ही, MERISTEMATIC TISSUE is your completely done. इसके बाद कुछ भी नहीं पढ़नी है। आप चाहो तो बुक से रीडिंग दे सकते हो, बट जितनी पॉइंट इसमें लिखी हुई है सारी चीज़ बुक से ही है, एन सी ई आर टी से है और स्टैंडर्ड बुक से है। So that's why you don't need to worry about this. Okay, अब हम चलते हैं अपने PERMANENT TISSUE। PERMANENT TISSUE क्या कहता है अपने आप को कि हम जो हैं ये दो कैटेगरी में अपने आप को रखते हैं, एक सिंपल एक कॉम्प्लेक्स। अच्छा, इसका नाम जो सिंपल और कॉम्प्लेक्स है इससे ये नहीं समझना है कि अच्छा इस सिंपल वाला है तो सिंपल है, कॉम्प्लेक्स वाला है तो कॉम्प्लेक्स, ऐसा नहीं है। देखो बायोलॉजी में जब कोई tissue, देखो यहाँ पे, अ, ऐसे समझो एक सेकेंड, <clears throat> जैसे कि आपका जो ये नोज़ बना हुआ, ऐसे समझते हैं, ये जो आपका नोज़ बना हुआ है, ठीक है, ये नोज़ बना हुआ होगा, तो नोज़ में कुछ सिमिलर टाइप के इस तरीके का सेल क्या हुआ, आपस में कंबाइंड हो गया और ये एक नोज़, ये tissue बन गया tissue, जिससे कि नोज़ बना आपका। क्लियर है? लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि एक tissue बनने के लिए, सपोज कर लीजिए ये tissue है, तो कुछ सेल इस तरीके का सेल आ गया, कुछ सेल स्क्वायर टाइप का सेल आ गया, कुछ इलोंगेटेड सेल आ गया, इस तरीके से कुछ ऐसे करके आ गया। तो सब सेल को आप क्या देख रहे हैं, इसमें से कुछ सेल डिफरेंट है, बट एक्चुअली ये tissue है, तो ये जो वर्क करेगा ये काम कर रहा है सिमिलर, एक ही काम कर रहा है, काम कर रहा है वर्क वन, बट ये सभी यूनाइटेड है। तो सपोज करते हैं हमारे पास ऐसे एक बहुत अच्छा सा एग्जाम्पल कि आपकी जैसे कि ये फाइव फिंगर है, ठीक है, ये फाइव फिंगर आपके, आपके हैंड में है, तो ये फाइव फिंगर बिल्कुल डिफरेंट है, अलग-अलग हाथ हैं इसमें, मतलब अलग-अलग इसकी हाइट है। बट जब आप कोई फंक्शन परफॉर्म करते हो, जैसे एग्जांपल राइटिंग का आप जो है प्रैक्टिस करते हो, तो जब लिखनी होती है तो आपका क्या होता है, इन्वॉल्व होता है five to five finger involve होता है। लिखते हैं आप थ्री फिंगर से, बट टू फिंगर से ऐसा नहीं हो सकता कि फाइव आप थ्री फिंगर से लिख रहे हैं और टू फिंगर से खा रहे हैं। कभी ऐसा हो रहा है कि साइमल्टेनियसली आप लिख भी रहे हो और उसी दो फिंगर से खाना खा रहे हो, इस दो फिंगर से खा, नहीं।
तो ये जब कोई काम करता है तो ये पांचों जो है, ये फाइव फिंगर्स यूनाइटेड होके एक ही काम करता है, तो हम लोग बोलेंगे तब जाके ये tissue. लेकिन अब थोड़ी सी यदि आपके मन में एक डाउट आया होगा, सर अभी हमने देखा था कि tissue की डेफिनेशन क्या पढ़ी थी, कि tissue की डेफिनेशन जो हमने पढ़ी कि यदि ग्रुप ऑफ सेल जो कि सिमिलर इन structure होगा तो हम उसे tissue बोलेंगे, similar in structure. But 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 एक चीज और यहाँ पे लिखा हुआ है, और क्या लिखा है और में, ग्रुप ऑफ सेल, मतलब ऐसा ग्रुप ऑफ सेल आ जाए जो कि वर्क टुगेदर, मतलब एक साथ काम करे, किसके लिए, to achieve a particular function. मतलब ये ग्रुप ऑफ सेल आए वो डिफरेंट भी हो लेकिन काम एक ही करे। मतलब यदि पांच फिंगर की यूज हम बस पांचों से खाने के लिए कर रहे हैं, पांचों फिंगर का यूज लिखने के लिए कर रहे हैं, पांचों फिंगर का यूज मान लीजिए किसी को मारने के लिए कर रहे हैं, तो that means इसका मतलब क्या है कि ये जो हमारा फाइव फिंगर्स है ये एक tissue की तरह काम करेगा। Because क्या कर रहा है, भले ही वो डिफरेंट है लेकिन काम क्या कर रहा है, टुगेदर मिलके सिमिलर वर्क कर रहा है। तो इस कैटेगरी में इसके कारण से जो है हमने दो तरह से इसे बांटा। तो क्या आपको समझ में आया कि जो भी आपका simple permanent tissue होगा उसका जो, जो tissue बना होगा वो सब एक तरह के ही सेल से बना होगा। यदि सर्कुलर सेल होगा तो सर्कुलर ही रहेगा सारा का सारा, इलोंगेटेड होगा तो सारा का सारा इलोंगेटेड से बना होगा, लॉन्ग होगा तो लॉन्ग सेल भी सब जो है कि अब वो एक तरह के सेल से ही मिलके बना होगा। तो ये कैटेगराइजेशन था सिंपल और परमानेंट का। इसे भी देखो हमने लिखा है यहाँ पे। अब यहाँ पे simple made up of single type of cell, ठीक है, ये जो है क्या कह रहा है, क्या सिंगल टाइप ऑफ सेल से ये बना होता है, और ये कॉम्प्लेक्स वाला जो बना होता है different type of cell to combined form complex tissue. यहाँ पे देखो एक डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन, सारे इसमें सर्कुलर सेल है, इसमें कुछ सर्कुलर है, कुछ स्क्वायर है, कुछ स्टार वे में शेप है, कुछ पेंटागन है। इस तरह का सेल जब डिफरेंट आके काम करे एक सिमिलर फंक्शन को तो उसको कॉम्प्लेक्स permanent tissue कहते हैं। देखो simple permanent tissue हमारा जो है वो थ्री टाइप्स का होता है। क्या क्या होता है? Parenchyma, collenchyma, sclerenchyma. कैसे याद रखेंगे? देखो सबसे मेन फंक्शन जो होता है इसका, ये भी लिखा हुआ है, Parenchyma का जो सबसे मेन फंक्शन है, तो Parenchyma का काम है खाना को स्टोर करना, collenchyma का काम है flexibility प्रोवाइड करना, flexibility जिससे कि वो क्या कर पाए, इजीली वो बेंड कर पाए। और ये वाला जो sclerenchyma का जो मेन फंक्शन है वो उसको स्ट्रांगनेस, थिकनेस प्रोवाइड करना। आपको याद रखने के लिए एक मेरे पास छोटी सी एनालॉजी है, वो मतलब एनालॉजी भले ही बहुत फालतू टाइप का लग रहा होगा, सुनो क्या होता है। मान लो आपने खाना खाया, खाना खाया, आप, आपके बॉडी में क्या हुआ, फूड स्टोर हो गया, तो ये Parenchyma का काम था, खाना खाया स्टोर हो गया। खाना खाने के बाद आपका मन क्या करता है, थोड़ा सा, थोड़ा सा दो मिनट क्या हो जाए, आराम मिल जाए मम्मी, मतलब सोने का काम आप सोचते हैं। तो जब आप सोते हैं तो आप अपने शरीर को पूरा एकदम ऐसे मार के झुलाते हैं एकदम चारों बगल, और अंगेठी लेते हैं और नींद आती है और सो जाते हैं। इसका मतलब है आपने पहले खाना खाया, फिर आपका बॉडी बेंड किया, थोड़ा सा ऐसे ऐसे मुड़ा, फिर उसके बाद आप क्या होता है, आपको नींद आ जाती है। और जब नींद आ जाती है तो आपका बॉडी कैसा हो जाता है, हार्ड, मतलब कोई भी हिला रहा है डुला रहा है, ए बउआ उठो, छोटू उठो, लेकिन आप तो उठने का नाम नहीं लेते। मतलब parenchyma food storage, collenchyma flexibility, sclerenchyma thickened, ये तीन इंपॉर्टेंट फंक्शन इस तीनों सेल का है। थोड़ी सी अब डिटेल में देखते हैं व्हाट इज Parenchyma. देखो Parenchyma ये most common form of plant होता है, जो कि प्लांट के लगभग हर जगह पे होता है Parenchyma. ये Parenchyma कहाँ से, मतलब ये परमानेंट यदि हम पढ़ रहे हैं, इसका मतलब ये tissue कहाँ से मिल बन के आया, ये बना MERISTEMATIC TISSUE से। तो MERISTEMATIC TISSUE सब जगह बनते गया बनते गया, एक प्रॉपर वे में उसको structure दे दिया। जैसे मान लीजिए ये, ये कोई आपका पास ये ट्री है, ये ट्री की इस तरह से ब्रांचिंग जा रही है ऐसे करके, तो इसको ये ऐसा structure किसने दिया होगा, because meristematic का काम तो सिंपली बनाना था। तो ये Parenchyma आया, बोला कि देखो भैया हम जो है तुमको, तुमको ऐसे ही आगे बढ़ना है जैसे हम तुमको बता रहे हैं। तो ये तो लगभग हर जगह ये जो है ये most of the parts of plant में होता है। इसका tissue जो होता है simple permanent tissue, इसका जो ये जो है Parenchyma, Parenchyma का सेल इसका जो है मोस्टली लिविंग होता है। लिविंग मतलब ये जिंदा है, हमने बताया था permanent tissue मोस्टली डेड होता है, बट ये लिविंग है। उसके बाद ये लूजली अरेंज्ड है, बिल्कुल बात है, जब तक लूजली अरेंज्ड नहीं होगा तो कैसे डिवाइड करेगा। मान लीजिए बिल्कुल सटा सटा के सभी है, इसको जगह ही नहीं मिलेगा ब्रेक करने का, तो इसीलिए ये क्या है, ये लूजली अरेंज्ड है और काफ़ी अपने आप को ब्रेक करके ये चीज़, तो ये लूजली अरेंज्ड होता है, लिविंग सेल है और लार्ज इंटरसेलुलर स्पेस है। ऑब्वियस सी बात है, जब दो सेल लूजली अरेंज रहेगा, जब दो सेल लूजली इस तरीके से अरेंज रहेगा तो इसके बीच का जो स्पेस होगा वो ज़्यादा होगा, यदि बहुत डेंसली होगा तो इसके इस बीच का स्पेस कम हो जाएगा, नॉर्मल सी बात है। तो ये मोस्ट हर जगह पाया जाएगा, ये लिविंग होती है, लूजली अरेंज्ड होता है, इसके बीच जो है लार्ज इंटरसेलुलर स्पेस होता है, लूजली अरेंज्ड। इसकी सेल वॉल थीन होती है because अभी जस्ट पहला वाला, मतलब प-, ये बन ही रहा है अभी परमानेंट में, मतलब जो मेरिस्टेमेटिक से आया होगा रिसेंट वाला है, इसकी, इसकी भी सेल वॉल पतली है मेन फंक्शन बताया फूड स्टोरेज का और प्लांट को एक स्ट्रक्चर प्रोवाइड करने का काम Parenchyma का है। देखिए उसके बाद कहता है बुक में कि Parenchyma जो लीव्स में होती है, मतलब प्लांट के जो पत्ते में जो Parenchyma होता है, ये Parenchyma जो है ये प्रेजेंट होता है in the form of plant में। ये क्लोरोफिल जो आप देखते हैं ग्रीन पार्ट, वो इसमें यहाँ पे क्या होता है, क्लोरोफिल होता है। और ये क्लोरोफिल क्या करता है, आपको पता है कि क्लोरोफिल से जो है क्या प्लांट फूड प्रिपरेशन करता है, फूड बनाता है। कैसे फूड बनाता है ये क्लोरोफिल से, ये इसका plant leaf by the process of photosynthesis. Photosynthesis पता है कि कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर के प्रेजेंट में ग्रीन प्लांट, इसको सनलाइट चाहिए और क्या चाहिए, सनलाइट के बाद इसे चाहिए जो है क्या, क्लोरोफिल, क्लोरोफिल चाहिए तो जाके बनाता है। ये क्लोरोफिल जब मिल जाएगा तो ये फूड बनाएगा हमारे लिए, और एक जो गैस निकलता है उस गैस को ऑक्सीजन कहते हैं। जो ऑक्सीजन हर हम लोग जिंदा हैं तो ये ऑक्सीजन की वजह से ये ऑक्सीजन लेते हैं और ये फूड बना, ये फूड फिर ऑल पार्ट्स ऑफ बॉडी में ट्रा-, ट्रेवल करेगा। अभी हम लोग देखेंगे कि प्ल-, इस, ये सब कहानी कि फूड कैसे ट्रेवल करती है। तो बट ये समझते हैं तो जो लीव्स में हुआ मतलब ऐसे, तो उस चीज़ को समझो, ये पूरी Parenchyma पढ़ रहे हैं, जो, जो Parenchyma लीव्स में होगी उसको बोलेंगे chlorenchyma. नाम याद ऐसे रखना है, क्लोरो से क्या होता है, क्लोरोफिल, तो इसी क्लोरो से बना chlorenchyma, मतलब Parenchyma का एक स्पेशलाइज्ड पार्ट, जैसे कि आपकी पूरी हाथ है, हाथ में फिंगर स्पेशलाइज्ड पार्ट है, उसी तरीके से Parenchyma का स्पेशलिस्ट पार्ट क्या है, collenchyma. अब देखो कहता है कि जो एक्वेटिक प्लांट होता है, एक्वेटिक, ये तो हम लीव्स की बात किए, थोड़ी सी जो, जो पानी में रहता है, आपको पता है यदि कोई प्लांट वाटर के अंदर है तो उसको ऑब्वियस सी बात है हवा उतनी तो नहीं मिलेगी जितना जो बाहर में है। पानी के अंदर हवा कैसे घुसे, हालाँकि ऑक्सीजन मिलता है। तो जनरली तो इसका मतलब है तो वो उसका जो, जो बॉडी है, जो लीव्स है, वो क्या करता है अपने आप को जो है उसके बीच में जो है ना लार्ज इंटरसेलुलर स्पेस होता है, मतलब इसके बीच में ढेर सारा स्पेस है, ढेर सारा स्पेस है इसके बीच में, और उस क्योंकि गैसियस एक्सचेंज अच्छे से हो पाए तो इसलिए तो इसे कहते हैं जो एक्वेटिक पार्ट में होता है उसे कहते हैं aerenchyma. क्या एयर, एयर मतलब जो है एरन मतलब वाटर के लिए यूज करते हैं, A E R E N, aerenchyma. अब देखो हमने पढ़ा Parenchyma मोस्ट कॉमन वाली होती है, ये लिविंग होती है, ये फूड स्टोरेज का काम करती है, बस इतना खत्म। और यदि लिप्स में हो तो chlorenchyma, और यदि एक्वेटिक पार्ट में हो तो aerenchyma इसे कहते हैं। ठीक है, डन। अब बात करते हैं हम लोग सेकेंड वाला पार्ट मेरा जो था वो उसको कहते हैं collenchyma.
देखो collenchyma क्या होता है। collenchyma जैसे बताए थे, ये प्लांट आपने देखा होगा, जैसे ये भी ये प्लांट है, यदि आंधी भी आई तो क्या होता है, प्लांट जो है ना ये ऐसा नहीं होता है टूट जाता है गिर के, ये थोड़ा ऐसे मुड़ेगा फिर ऐसे मुड़ेगा, ये मुड़ जाता है, बट ये फ्ले-, इसको फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करता है collenchyma, जिसके कारण ये इजीली बेंड हो पाता है। और वेरियस, और ये कहाँ पे, it allows bending of various parts of plant. Example tendril और क्लाइंबर। जब कभी आपको याद होगा क्लाइंबर जो होती है बड़ी बड़ी पे, मतलब जैसे मनी प्लांट है, what is money plant, क्या करता है कि वो मेन प्लांट, यदि, यदि ये मेन प्लांट है मान लेते हैं, ये मेन प्लांट की ये जो बड़ी बड़ी, जैसे ये ट्री है, कोई ट्री की ये, ये, ये ट्री, तो इसमें क्लाइंबर क्या करेगा ना, क्लाइंबर ऐसे इसमें लपटते हुए लपटते हुए ट्री के ऊपर चले जाएगा ये। तो ये काम ये कैसे कर पा रहा है, इतना अपने आप को यहाँ से ऐसे फ्लेक्सिबल कर लिया, मोड़ जो लिया, because of collenchyma के कारण। और क्या करता है collenchyma? collenchyma प्रोवाइड करता है सपोर्ट, एक मैकेनिकल सपोर्ट भी, चूंकि फ्लेक्सिबिलिटी है तो उसे एक सपोर्ट प्रोवाइड किया। फाउंड बिलो एपिडर्मिस। अब ये क्या होता है, एक लाइन याद रखनी बस। देखो सबसे पहला लेयर जो होता है एनिमल, अ, प्लांट सेल में, जो आउटर मोस्ट लेयर को कहते हैं एपिडर्मिस। देखो ये एक डायग्राम एनसीईआरटी की डायग्राम है, यहाँ पे देखते हैं एक मिनट, वन सेकेंड। हाँ, ये मान लो किसी, ये एक प्लांट थी, आप इस प्लांट को ऐसे करके यहाँ से कट कर दियो। कट करने के बाद जो आपके पास जो, जो पिक्चर बन रहा है उस पिक्चर को ये यहाँ पे बुक में दिखाया। तो देखिए जो सबसे आउटर मोस्ट लेयर है, ये जो सबसे आउटर मोस्ट लेयर है इसी को कहते हैं एपिडर्मिस। और एपिडर्मिस के जस्ट नीचे वाली चीज़ जो है, जो अभी हम लोग पढ़ रहे हैं collenchyma, ये collenchyma उसके जस्ट नीचे में है। ये सेकेंड लेयर जो आपको दिख रहा है वो चीज़ क्या है, collenchyma. और सबसे आउटर मोस्ट लेयर को कहते हैं एपिडर्मिस। तो यही यहाँ पे कह रहा था कि जो collenchyma हमारा फाउंड होता है, it is found, collenchyma found below epidermis. Cell of this tissue are living, इसकी भी सेल लिविंग है, इलोंगेटेड है, मतलब लंबी लंबी सेल होती है, और इरेगुलर है, शेप में क्या है, इरेगुलर है, थिकेंड एट द कॉर्नर, और कॉर्नर पे क्या होता है, ये थिक होता है। इसकी डायग्राम आप एक बार एनसीईआरटी में देखना। ओ, अ, ये देखो इसकी जो डायग्राम यहाँ पे दिया हुआ है, ये जो है वॉल थिक एंड एट कॉर्नर, देख रहे हो यहाँ पे थिक है, यहाँ पे थिक है, ये कॉर्नर पे सब थिक है। तो ये जो पिक्चर दिया हुआ है ये है पिक्चर यहाँ पे collenchyma का, किसका है, collenchyma का है। ये जो पार्ट ये देख रहे हैं ये Parenchyma का था, Parenchyma. और तो Parenchyma में हमने क्या पढ़ा था, लार्ज इंटरसेलुलर स्पेस था, पढ़ा ना। और collenchyma का वॉल थिकेंड होगा एट कॉर्नर। और ये दोनों जो पिक्चर है सी वन सी टू, ये कहता है sclerenchyma का पिक्चर है। sclerenchyma जो भी हम लोग थर्ड में देखेंगे उसको।
तो ये चीज़ थी यहाँ पे। तो elongated, irregular, thickened at the corner, very little intercellular space. दो सेल के बीच का जो स्पेस था ये बहुत कम है, यहाँ पे बहुत कम इंटरसेलुलर स्पेस है। बस ये खत्म हो गया। अब लास्ट में sclerenchyma देखते हैं, पेरेन कॉलन स्क्लेरन। इसका काम क्या है, हमने बताया था ये खाना स्टोर करेगा, ये flexibility और प्लांट को जो हार्डनेस चाहिए, जो हार्डनेस पावर चाहिए, तो ये प्लांट को हार्ड बनाता है, काफ़ी हार्ड बनाता है because of sclerenchyma. जैसे एग्जाम्पल इसको ऐसे याद रख सकते हो आप, जब नारियल देखते हो, coconut, नारियल का जो ऊपर का जो छिलका होता है, husk होता है, कितना हार्ड होता है, जो कि उसे मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करता है। तो ये, ये हार्ड किसकी वजह से होता है, because of sclerenchyma. इसकी सेल डेड होगी, अभी तक जो हमने बात किया था, जब कभी भी हार्डनेस चाहिए होगा तो वो सेल मर जाएगा और मरने के बाद जो है वो हार्ड हो जाएगा। और क्या होता है, ये लॉन्ग और नैरो होता है, लंबी सेल होगी बट नैरो होगी। इसका सेल वॉल बहुत मोटा होगा, तब तो ये हार्ड होगा, तो सेल वॉल इसका मोटा होगा। और एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, हार्ड किसकी वजह से होता है, तो एक लिग्निन नाम का मटेरियल है, ये लिग्निन के कारण प्लांट सेल काफ़ी हार्ड होता है। आप प्लांट पे दस बीस बार जाके मारना देखना, प्लांट को चोट नहीं लगेगा, ठीक है ना, और वो आप ही को चोट लग सकता है। क्यों? क्योंकि उसकी जो है ये लिग्निन के कारण जो प्लांट क्या होता है, हार्ड होता है। इसके बीच भी collenchyma के तरह कोई भी इंटरसेलुलर स्पेस नहीं होता है, कोई भी इंटरसेलुलर स्पेस नहीं होता है, हार्ड होता है। एक बार फिर से डायग्राम देखते हैं, ये देखो, ये लॉ नैरो था, बताया इसके बीच में ये जो जगह आप देख रहे हैं ये नैरो है, और थिक सेल वॉल, देखो मोटा सेल वॉल है because of lignin के कारण ये मोटा है। ये दोनों डायग्राम इसकी है आपके पास sclerenchyma की। और देखो तो no intercellular space present in stem, कहाँ पे प्रेजेंट होगा, तो स्टेम जो तना वाला पार्ट होता है स्टेम में ये प्रेजेंट होगा। और around vascular bundle, vascular bundle round वाले इस तरीके से ये वस्कुलर बंडल में ये प्रेजेंट होगा, वस्कुलर बंडल में ये प्रेजेंट होगा। जैसे कवरिंग ऑफ सीड होता है, सीड को कवर करने के लिए वहाँ पे ये पाया जाता है। नट जैसे आपने जानते हैं, नट में ये होता है। It provide, चूंकि हार्ड है तो स्ट्रेंथ प्रोवाइड करेगा। That is your done simple permanent tissue को जो हम पढ़ रहे थे, पेरेन कॉलन स्क्लेरन, कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। अब देखो एक चीज़ के बारे में बुक में चर्चा किया था, what is epidermis, तो हमने नीचे एपिडर्मिस के बारे में लिखा है। एपिडर्मिस का फर्स्ट पॉइंट क्या याद रखना है, तो एपिडर्मिस का जो फर्स्ट पॉइंट है कि ये आउटर मोस्ट लेयर है। क्या है ये? ये एपिडर्मिस आउटर मोस्ट लेयर है, एक सिंगल लेयर होता है, इन सम प्लांट ये बहुत, जैसे कि कोई ड्राई प्लेस पे है, जैसे मान लीजिए आप डेजर्ट में, तो जो भी डेजर्ट में आप जो ये दीदी ट्री को देखते हैं तो डेजर्ट की जो ट्री है ना उसमें उसकी जो लीव्स है वो थॉर्न टाइप का हो जाता है, कांटेदार, जैसे आपने देखा होगा कैक्टस का। तो ये अपने आप को जो मोटा किया तो वही कहता है कि सम प्लेस पे क्या होगा, ये ड्राई हैबिटेट में एपिडर्मिस में भी थिकर। आपने पढ़ा कि ये सिंगल लेयर होता है, आउटर मोस्ट लेयर पतला होता है, बट जो ड्राई प्लेस पे ये थिक हो जाएगा। क्यों? ताकि जो है इससे वाटर लॉस नहीं हो पाए, कांटे से पानी नहीं होगा। लेकिन यदि पतला यहाँ पे पत, सपोज कीजिए इसके जगह इस, इस कांटे के जगह एक क्या हो, लिप्स हो, इस तरीके का लिप्स हो, तो ये पतली है। जैसे पतली कपड़ी आप जब कपड़ा जब धूप में देते हैं तो ये जल्दी सूखता है विथ रिस्पेक्ट टू मोटा कपड़ा। क्यों? पतला से क्या हो रहा है कि जल्दी से इवापोरेशन होगा। तो प्लांट अपने आप को इस तरह से डेवलप कर लिया, अपने इसको मोटा कर लिया, थिकर कर लिया, तो एपिडर्मिस इस जगह पे हैबिटेट पे इसको ऐसा कर लेता है। टू टू थ्री पॉइंट ये हो गया। फोर्थ पॉइंट क्या याद रखनी है कि ये जो सिक्रेट करता है एक जेली टाइप का वैक्स सिक्रेट करता है, वाटर रेसिस्टेंट लेयर। जैसे कि वो वैक्स आपने देखा होगा बहुत सारा ट्री क्या करता है, उस ट्री से गम मतलब जो है क्या कुछ एक जेली टाइप का सब्सटेंस टपकते रहता है, जो कि उसको एक प्रोटेक्शन लॉस ऑफ वाटर से पहले बात तो कर देता है, जिसके कारण वाटर उससे लॉस नहीं हो पाता, एक कवरिंग टाइप से मटेरियल कर देता है। और दूसरा, यदि कोई बैक्टीरिया, वायरस, फंगी इसको अटैक करेगा तो इस गम के कारण वो उसको अटैक नहीं कर पाएगा। प्लांट के पास इस तरह का प्लांट है तो प्लांट में इस तरह से लिक्विड यहाँ पे ऊपर से ये जो गम है ये सिक्रेट होता है, जिसकी वजह से इसको प्रोटेक्शन मिलता है एपिडर्मिस। एक पॉइंट और याद रखनी है, फाइव नंबर, ये फ्लैट होता है। फ्लैट मतलब ये बिल्कुल चूँकि एक सिंगल लेयर, एक सीट के तरह का ये फ्लैट होगा ये। उसके बाद क्या याद रखनी है इसमें, six number point, six number point में रखनी है, ये कंटिन्यूअस लेयर होता है। इसकी जो लेयर है वो लेयर क्या होगा, कंटिन्यूअस लेयर में होगा। बिकॉज क्या है, आपकी जो स्किन है फ्लैट है तो कहीं बीच में गैप नहीं चाहिए, बिल्कुल एक कंटिन्यूअस लेयर में होगा, ये फ्लैट होगा। तो जब ये कंटिन्यूअस है तो ऑब्वियस सी बात है दो सेल के बीच स्पेस ही नहीं होगा, कंटिन्यूअस सीट है, थोड़ी बीच में गैप खाली खाली है। प्लांट आप कभी देखिएगा तो ये पूरी भरी पड़ी, कहीं से भी ऐसा नहीं होगा कि यहाँ पे प्लांट नहीं होगा, प्लांट सेल होगा, यहाँ पे प्लांट सेल नहीं होगा। तो जो आउटर मोस्ट सेल है वो कंटिन्यूअस लेयर होगा, फ्लैट होगा और इसके बीच का इंटर सेलुलर स्पेस नहीं होगा। One of the most important point इसमें याद रखना है, एपिडर्मिस जो है लीव्स में स्टोमेटा के फॉर्म में होता है। ये स्टोमाटा क्या होता है, स्टोमाटा समझने के लिए थोड़ी सी मुझे जगह चाहिए। देखो स्टोमाटा, वेट अ सेकेंड, इस पेज पे जगह नहीं है, यहाँ पे जगह है। देखो स्टोमाटा क्या होता है, आप जानते हैं, ये मान लीजिए ग्रीन प्लांट है, ठीक है, ये ग्रीन प्लांट है, ये इसकी लीव्स है, ये इसकी लिप्स है। तो लिप्स में छो हर यहाँ पे आप जब इसको माइक्रोस्कोपिक इमेज देखिएगा तो यहाँ पे क्या होता है, होल होता है, छिद्र होता है। ये होल जहाँ से है, अब चूंकि आउटर मोस्ट लेयर तो यहाँ पे भी एपिडर्मिस होगा, तो एपिडर्मिस का पार्ट ही इस होल जो बना हुआ है, ये होल किसके कारण बना हुआ है, एपिडर्मिस के कारण बना हुआ है। और एपिडर्मिस के इस होल को स्टोमाटा कहते हैं। इस स्टोमाटा की फंक्शन क्या है, तो ये स्टोमाटा हेल्प करता है, किसके लिए हेल्प करता है, help in gaseous exchange. Gaseous का एक्सचेंज करने के लिए ये स्टोमाटा हेल्प करता है। नहीं समझ में आया होगा गैसियस एक्सचेंज कैसे हो रहा है। तो इस होल के थ्रू प्लांट क्या करता है, प्लांट इस होल के थ्रू, इस होल के थ्रू कार्बन डाइऑक्साइड एटमॉस्फेयर से लेता है। क्या लिया, कार्बन डाइऑक्साइड। और नीचे रूट से इसको मिलता है water plus H two O, पानी को कहते हैं एच टू ओ। और इसको क्या मिल गया, और हमारे इस प्लांट को मिल गया, प्लांट को मिल गया सनलाइट। इस तरीके से सनलाइट आया तो मिल गया यहाँ पे सनलाइट। और Parenchyma में ने इसको क्या दे दिया था, क्लोरोफिल भी दे दिया था, तो इसे मिल गया क्लोरोफिल भी मिल गया। इनके कारण ये बनाया, क्या बनाया, खाना बनाया, फूड बनाया, और फूड के बाद प्लस ऑक्सीजन रिलीज हुआ। ये देखो, मतलब यहाँ हमने बस गैसियस एक्सचेंज का मतलब क्या समझना था, गैसियस एक्सचेंज कि कार्बन डाइऑक्साइड लेता है और ऑक्सीजन को वो छोड़ता है, that is known as gaseous exchange, जो कि करता है स्टोमाटा। और स्टोमाटा मेरा क्या है, एक एपिडर्मिस है, जो कि पोर्स के रूप में, इसे, इस होल को पोर्स के रूप में ये हमारे प्लांट में प्रेजेंट होता है। That is entire things about simple permanent tissue हमने देखा, जिसमें हमने ये चीज़ पढ़ा Parenchyma, collenchyma, sclerenchyma, और लास्ट में पढ़ा हमने एपिडर्मिस, एपिडर्मिस। अब हमारा मोस्टली चैप्टर एंड है, बस लास्ट पॉइंट, बस ये स्लाइड है जिसमें कि Plant tissue खत्म हो जाएगी। कॉम्प्लेक्स में क्या है, बहुत आसान है। कॉम्प्लेक्स में दो चीज़ हमें पढ़नी है, एक हमारे पास Xylem, एक है phloem. देखो इसको याद रखने के लिए मेरे पास एक ट्रिक है जो मैंने निमोनिक से याद किया हुआ है, होप सो ये आपको बेनिफिट करे, तो आप इसे ऐसे याद रखना। देखो Xylem मतलब याद रखना जाओ, गो, जाओ मतलब क्या होता है गो, और phloem को याद रखना है फॉल ऑफ फल से, फल मतलब खाना। कैसे फंक्शन परफॉर्म होता है, हम एक सुंदर सा यहाँ पे ट्री बनाएंगे। देखो यहाँ से एक ट्री बनाते हैं यहाँ पे, मान लो ये कोई मेरे पास ट्री है, ये ट्री है, ये ट्री है, ये ट्री में यहाँ से आ, ये लीव्स है। अभी जस्ट हमने देखा फोटोसिंथेसिस रिएक्शन, जो हमने वहाँ पे डायग्राम में समझा रहे थे स्टोमाटा वाला, वो खाना ही बना रहा है, फोटोसिंथेसिस उसी को कहते हैं। इसको खाना बनाने के लिए क्या क्या चाहिए? इसको खाना बनाने के लिए फ्रॉम रूट से जो है, रूट से इसको चाहिए वाटर और न्यूट्रिएंट्स। न्यूट्रिएंट्स सॉइल में होता है। ये दोनों चीज़ को जाओ मतलब ये प्लांट के लीव्स तक पहुंचाएगा, जाओ लेके गो, गो मतलब न्यूट्रिएंट वाटर लेके जाओ। कौन जाएगा? जाइलम लेके जाएगा। जाइलम क्या करेगा, यहाँ से न्यूट्रिएंट और वाटर लेके जाएगा। जाने के बाद ये क्या तैयार करेगा, ये, ये रेडी कर देगा हमारा जो लीव्स है, लीव्स रेडी करेगा खाना। लीव्स क्या बनाया था, फोटोसिंथेसिस करके फूड बनाया। फूड मतलब फल, खाना, खाना। अब ये चीज़ बोलेगा क्या, जब ये पत्ता तैयार कर दिया है, एक और बॉडीगार्ड को बुलाएगा, बोलेगा आओ इधर आओ, फल, फल मतलब phloem बेटा इधर आओ। और phloem को बोलेगा क्या, क्या करो तुम, तुम ये सारा खाना लेके सबको पहुंचा दो, ऊपर पहुंचा दो, इधर पहुंचा दो, जितने सेल हैं सबको जाके खाना पहुंचा दो। और ये फल जो है पहुंचा दिया। मतलब ऐसे कि प्लांट को खाना बनाने के लिए लीव्स तक जो सारा सामान होगा वो जाइलम पहुंचाएगा। जाओ लेके, सामान लेके जाओ। phloem जब खाना बन गया, खाना को हर पार्ट में पहुंचा देगा। वो काम किसका है? वो काम है phloem का। इस दोनों tissue को, Xylem phloem को कहते हैं कंडक्टिंग tissue. कंडक्शन का काम कर रहा है, कनेक्ट कर रहा है, ये खाना को इधर पहुंचा रहा है, ये चीज को उधर, तो कंडक्शन का काम कर रहा है, एक जगह से दूसरी जगह मूवमेंट का काम कर रहा है। अब ऑब्वियस सी बात है, जब ये मूवमेंट का काम कर रहा है तो ये कैसे बना होगा? वस्कुलर बंडल से। वस्कुलर बंडल मतलब क्या, इस तरह का structure है जिससे पास कर रहा है, वस्कुलर पाइप लाइक structure से बना होगा ये, सिंपल। बताए थे जाइलम जो है वो कॉम्प्लेक्स है। कॉम्प्लेक्स है मतलब अलग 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 सेल से मिलके बना होगा, वो भी सिमिलर structure में नहीं होगा, अलग structure था, सिमिलर फंक्शन करने के लिए बना। तो जाइलम जो है, जाइलम में हमारे पास बना हुआ है चार डिफरेंट टाइप के सेल से मिलके बना हुआ है। एक है tracheid, vessels, xylem parenchyma, xylem phloem. इन चारों से मिलके ऊपर की तरफ एरो ऐसे करके इससे मेरा जाइलम बना हुआ है। ट्रैकियाड एंड वेसल्स क्या काम करता है, ये, ये इसके पास थिक सेल वाल होता है, मतलब जाइलम ये जो लेके जा रहा है एक मोटी सी सेल वाल बनी हुई है। क्यों, सोचो पानी लेके जा रहा है, यदि सेल वाल कमजोर होगा वाटर लीकेज हो जाएगा। तो देखो कितना स्ट्रांग गॉड ने हर किसी चीज़ को इवॉल्व करके बनाया है कि वाटर लीकेज के लिए पाइप आप कितना स्ट्रांग लगाते हैं घर में, तो that's why इसकी जो है थिक वाल है।
और जब जहाँ भी मोटी वाल होगी that means वो क्या होगा, डेड सेल होगा। क्या होगा, डेड सेल होगा व्हेन दे मैच्योर। इसमें ट्यूबुलर स्ट्रक्चर, ट्यूब रहेगा तब तो पानी ऊपर जाएगा, तो ट्यूबुलर स्ट्रक्चर होगा। Allow to transport water and mineral, water और न्यूट्रिएंट्स मिनरल अलाउ इस करके मूव करेगा। ये काम था Xylem. Xylem Parenchyma क्या करता है, ये फूड को स्टोर करके रखता है। लिप्स में जो बना उस खाने को स्टोर करके कौन रखा, Xylem file, Xylem parenchyma. Xylem fibre क्या करेगा, ये जो फाइबर, फाइबर जब भी नाम आता है मतलब support, xylem fibre provides support, xylem fibre provide support. Parenchyma food को स्टोर करेगा और ट्रेकियार्ड एंड वेसल्स क्या करेगा, इसको जो है क्या एक ट्यूबुलर स्ट्रक्चर डेड सेल होता है प्रोवाइड करता है। इन चारों से मिलके जाइलम बना होता है। phloem बोला हम पांच चीज से मिलके बने होंगे, तो phloem जो बना होता है एक sieve cell, sieve tube, companion cell, phloem fibre, phloem parenchyma, ठीक है, ये पांच चीजों से मिलके phloem हमारा बना हुआ है, जिसमें से कि ओनली phloem फाइबर जो है, अब देखिए नाम फाइबर क्या बताया अभी, फाइबर मतलब स्ट्रॉन्ग, सपोर्ट, सपोर्ट के लिए उसके सेल को कैसा होना पड़ेगा, डेड, तो यही सेल बस डेड होगा, बाकी रेस्ट ऑफ रेस्ट लिविंग होगा। क्यों, ये मूवमेंट करके सारे चीज़ को लेके जा रहा है। तो phloem का जो है sieve cell, sieve tube, companion cell, phloem cell, ये सभी लिविंग होगा। सीव ट्यूब के बारे में, ट्यूब है तो इसका मतलब है ट्यूबुलर सेल होगा जिसमें कि वॉल होगा परफोरेटेड, ये ट्यूब लाइक है, इसमें ये छिद्र बना हुआ है, जा रहा है खाना इसको दे दिया, इसको दे दिया, इसको खाना दे दिया, इसको दे दिया, इसको खाना दे दिया, बाकी चलते चले गया। लेकिन पानी सबको अभी नहीं देना था, पानी डायरेक्ट लिप्स में पहुंचाना था खाना बनाने के लिए। दैट्स वाई ये चीज़ जो है ये सीव ट्यूब हो गया। यहाँ से आपका कंप्लीट जो है Plant tissue डन होता है। नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट पार्ट में हम लोग पढ़ेंगे, मतलब इसके बाद जस्ट एक अपकमिंग वीडियो आएगी, वीडियो एक्चुअली बहुत बड़ी हो रही है, दैट्स वाई हम लोग Animal Tissue को नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे। आप अपने बुक को इस तरीके से पढ़ सकते हो, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट यदि हाईलाइट करना है आप उसको इस वीडियो से देख के हाईलाइट कर सकते हो यहाँ पे, और बाकी सब कुछ एक भी पॉइंट आपका छूटा नहीं है, हमने सब कुछ डिस्कस कर लिया है, बुक से अधिक ही डिस्कस किया है। इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे नेक्स्ट, अ, वॉल्यूम में, अ, इसके बाद जो वीडियो आएगी उसमें आपको Animal Tissue मिल जाएगी। Okay, thank you so much, bye bye.